कई स्टूडेंट्स ऑनलाइन में भी बोल रहे थे कि सर बताया जाए अब जो बचा हुआ समय है हमारे पास 40 डेज अगर हम ओवरऑल बात करें तो भाई उसका स्ट्रैटेजी जो है वो क्या होना चाहिए, राइट। तो पहली बात मैं अभी बताऊंगा कि वो स्टूडेंट्स जो ऑलरेडी मेनली JEE advance पे ही फोकस कर रहे थे, अभी सडनली ऐसा गलती मत करना कि सिर्फ अब JEE Main ही में JEE Main करे जा रहे हो कि पहले मैं JEE Main अच्छा कर लूं। भाई JEE Main अच्छा आपका ऑलरेडी है तो अच्छा हो ही जाएगा, प्राइमरीली आपका गोल आईआईटी है तो फोकस ऑन JEE advance. लेकिन बाकी सभी स्टूडेंट्स अब प्राइमरीली JEE Main पे फोकस करें। उसमें दो कैटेगरी हैं, एक तो वो जो JEE Main पे ही फोकस कर रहे हैं, दूसरा वो है जो डाइसी है, पर उनको भी ज्यादा समय JEE Main पे देना चाहिए। कुछ सवाल JEE advanced के करने से नुकसान भी नहीं होगा लेवल, क्योंकि JEE Main में भी मैथ्स के और कई सब्जेक्ट के अच्छे अच्छे क्वेश्चन आ ही जाते हैं, तो नुकसान तो होने नहीं वाला एडवांस की तैयारी से। तो अच्छे सवाल करने से ही कॉन्फिडेंस आता है। तो इस समय कुछ ही बातें बताऊंगा, क्योंकि ज्ञान देने के लिए तो हजारों बातें होती हैं, लेकिन अभी आपको क्या करना चाहिए, किस डायरेक्शन में सोचना चाहिए, मतलब रियल इंपैक्ट किससे आएगा। देखो यार, अभी हमारी सबसे मेन फंडा क्या है, हम चाहते क्या है, हम चाहते हैं कि भाई जहां पे भी हम स्टैंड कर रहे हैं अभी उससे हम ग्रो कर जाएं, 40 दिन में हमारे मार्क्स सिग्निफिकेंट बढ़ जाएं तो और भी अच्छी बात है। पहले अटेम्प्ट ही आप जानते हैं कि गोल्डन अटेम्प्ट होता है, उसके बाद फिर क्या होता है कि दूसरा अटेम्प्ट जो है कंपटीशन थोड़ा बढ़ जाता है, लेकिन इस बार उतना ज्यादा उतना बड़ा गैप नहीं है, बट स्टिल स्टिल बढ़ता तो है, उसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि लोग पहली बार गलती करने वाले बहुत लोग होते हैं और गलती से फिर सीखना तो पड़ता ही है, यानी ज्यादातर लोग ठोकर खा के सीखते हैं। लेकिन अगर आप पहले से ही सीख जाओ, क्योंकि आप एटीपीएंस हो, आप फाइटर हो, तो पहले से ही अगर आप सीख जाओ तो गलतियां नहीं होगी और पहले अटेम्प्ट में ही मचा दोगे, रिलैक्स हो जाएगा। तो देखो यार, it's all about confidence now. हमको अभी 40 दिन अपना कॉन्फिडेंस बिल्ड करना है। अब कॉन्फिडेंस ये बताओ, स्ट्रेंथ से मिलता है या कमजोरी से मिलता है? स्ट्रेंथ से मिलता है, सीधी सी बात है। अगर हम अपनी स्ट्रेंथ पे फोकस करेंगे तो स्ट्रेंथ मैग्नीफाई होगी, अगर हम वीकनेस पे फोकस करेंगे तो वीकनेस मैग्नीफाई होगी। अगर हम ये देख के रोते रहेंगे कि हमारा सिलेबस ये नहीं हुआ, ये पार्ट नहीं आता, ये अच्छे से नहीं आता, ये नहीं आता, वो नहीं आता, तो आपका दिमाग वहीं जाएगा, राइट। और अगर आपको पता है कि यार जो नहीं आता वो तो अब नहीं आता, उसको करने के लिए अगर करना है तो मैक्सिमम टेन डेज और दे दो, ten fifteen days, ten to fifteen days आपके पास अवेलेबल है मान लो, जिसमें जो जो पार्ट आपको लगता है कि यार कर लेते हैं यार, क्या पता इससे क्वेश्चन आ जाए, या जो आसान पार्ट भी है, तो सेलेक्टिवली 10 से 15 दिन, अभी 15 डेज तक मान लो आप कि 15 दिन तक रिवीजन और बाकी सब चीजें करो, लेकिन सिलेबस कंप्लीशन में भी टाइम दो। 15 दिन के बाद लास्ट के 20-25 दिन बिल्कुल कोई मतलब ही नहीं है। लालच बुरी बला है, हमें लालच आएगा, वन शॉट देख लेते हैं इसका, इसका ये कर लेते हैं, इसका वो कर लेते हैं, उससे देख लेते हैं, लेकिन उस लालच में पड़ने का फायदा नहीं है, दिमाग में खिचड़ी पक जाएगी, राइट। ठीक है, वन शॉट से करना है, किसी से भी करना है तो अभी कर लो ना, 15 दिन तक कर लो, लेकिन 15 के बाद मत छुओ, क्योंकि उसके बाद फिर आपका मोरल डाउन ही होगा कि यार पेपर आने वाला है और मैं लगा हुआ हूं सिलेबस कंप्लीशन में इस समय पे। वो बहुत डीमोटिवेटिंग होता है यार, बहुत डिमोरलाइजिंग होता है। जैसे मैं अपना एग्जांपल देता हूं, मेरा जब ए I triple E उस समय होता था, JEE Main नहीं था, ए I triple E के दौरान आ, स्टैटिस्टिक्स वाला पार्ट जो है मैंने ड्रॉप किया था और स्टैटिस्टिक्स का पार्ट फिर भी मैंने नहीं कवर किया। लास्ट में मुझे इतना गिल्टी फील हो रहा था कि यार मतलब पूरा साल निकल गया और फिर भी नहीं हुआ, राइट। तो लेकिन बात ये, उससे क्या क्या फर्क पड़ गया? I got all India rank 529, समझ रहे हो? लेकिन मैं दुखी हो रहा था उस चक्कर में उस समय पे कि यार ये वो, अब ठीक है भाई जो हो गया सो हो गया, बीती ताही विसार दे आगे की सुध ले। तो आगे का ध्यान दो, जो हो गया सो हो गया, उसके पीछे पड़े रहोगे तो कुछ भी नहीं होने वाला। तो फोकस ऑन योर स्ट्रेंथ, यानी अब वक्त है अपनी स्ट्रेंथ को बढ़ाने का, जो भी आता है, जो भी अब तक कर चुके हो उसको स्ट्रॉन्ग करने का, ठीक है। तो कुछ चीजें सेलेक्टिवली लीव भी करनी पड़ेंगी, राइट। अब वो आइडेंटिफाई कर लो सबसे पहले तो कि भाई करना कितना है, जो नहीं करना उसको छोड़ दो। तो पहली चीज है बेसिक प्लानिंग। ये आपको सबकी अलग अलग इंडिविजुअल प्लानिंग है, मैं नहीं बता सकता कि ये कर लो वो कर लो। अपने आप से सोचो यार, सबका अलग अलग प्लान है, किसी को कोई चैप्टर आसान लगता है, किसी को कोई लगता है, तो सबका अलग प्लान है, राइट। तो इसीलिए मैं आपको रास्ता दिखा रहा हूं, चलना आपको ही है। ज्यादातर लोग क्या करते हैं इसमें ऑनलाइन में खासकर सब जगह, सर आप ही बता दो सब कुछ, अरे ठुल्लू तुम कुछ कर लो ना, दिमाग तो लगाओ थोड़ा सा, राइट। टीचर ही बता रहे टाइम टेबल से लेके टॉपिक से लेके सब कुछ, ठीक है। हेल्प ले लो थोड़ी बहुत, लेकिन दिमाग अपना लगाओ, राइट। अगली चीज, अब कॉन्फिडेंस कैसे बढ़ेगा? सीधी बात है, प्रैक्टिस से बढ़ेगा। तो यानी सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल रिवीजन करने से काम नहीं चलेगा कि भाई ऐसे पन्ने पलटे जा रहे हो पलटे जा रहे हो, कुछ नहीं होने वाला उससे। पन्ने पलटे जाओगे और बार बार वही पढ़ते जाओगे तो तुम्हें आता है। बार बार F is equal to M A रटते जाओगे, बार बार M one V one is equal to M two V two देखते जाओगे, बार बार वही common formula one by V plus one by U equal to one by F देखते जाओगे, बार बार वही सेम क्यों देख रहे हो भाई? जहां पे फंस रहे हो उस पर फोकस करो ना। तो इसलिए रिवीजन में फोकस ऑन द थिंग्स जहां पे आप अटकते हो। हम रिवीजन पूरा करना शुरू कर देते हैं, घंटों लग जाते हैं, ये कॉमन गलती होती है रिवीजन में, समझ रहे हो क्या? तो ये गलती मत करना कि भाई बस पन्ने पलटे जा रहे हो और वही चीजें देखे जा रहे हो जो ऑलरेडी हजारों बार देख चुके हो। फोकस ऑन, मतलब जो आता है उसको फास्ट रीड कर लिया और जहां पे अटक रहे हो उससे रिलेटेड थ्योरी पढ़ ली, कुछ कहीं पूछ लिया, क्वेश्चन कर लिए, उसमें आप वीडियो भी देख सकते हो कभी कभी ओकेजनली, सेलेक्टिवली, ठीक है। बाकी अगेन बोलूंगा, डिजिटल डिटॉक्सिफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। इस 40 दिन में आपको हजारों वीडियोस मिलने वाले हैं, ठीक है, हजारों स्ट्रेटेजी के वीडियोस मिलेंगे आपको, हजारों तरह तरह के वीडियोस मिलेंगे और सब लोग अपना अपना ज्ञान देंगे कि मैंने ये किया, मैंने वो किया, तुम भी ये कर लो, ये कर लो। भाई सबके लिए अलग अलग चीजें वर्क करती हैं। एज अ टीचर मैं बता सकता हूँ इतने साल के एक्सपीरियंस के बाद कि मैं आपको फोर्स नहीं कर रहा हूँ कि यही कर लो, मैं आपको गाइड कर रहा हूँ कि आप इस तरह से चल सकते हो, राइट। करना आपको कस्टमाइज प्लान आपको करना है, मैं तो ब्रॉड बता रहा हूँ, रास्ता दिखा रहा हूँ, लेकिन बाकी सब आपको प्लान बता देंगे ये कर लो तो बहुत अच्छा होगा। भाई जरूरी नहीं है आपके लिए हो, तो इसलिए अपना दिमाग लगाओ और डिजिटली डिटॉक्स रहो, लिमिटेड सेट ऑफ वीडियोस देखो, काम की चीजें देखो, दूर रहो उससे, क्योंकि वो आपको एडिक्शन हो जाता है उसका और उससे दिमाग खराब हो जाता है। हमें लगता है हम वीडियो देखे जा रहे हैं और हमें समझ में आ रहा है ये भी हो गया, ये भी हो गया, वो सिर्फ इल्यूजन है, हमें बहकावा है, हमें लगता है कि हमें समझ में आ गया, असल में सवाल जब करने जाओगे ना भाई नहीं हो पाएगा। तो बस इस तरह के क्रांतिकारी वीडियोस से भी बच के रहिए कि भाई इतने समय में क्रैश कोर्स हो गया, इतने समय में ये हो गया, अब एकदम कर लेंगे, नहीं भाई नहीं, अब सेल्फ स्टडी का टाइम है, सेल्फ स्टडी करें मैक्सिमम, राइट, ठीक है ना। यूट्यूब पे टाइम वेस्ट उस तरह से मत करिएगा बिल्कुल भी, ठीक है।
तो रिवीजन का मैंने बताया, प्रैक्टिस के थ्रू रिवीजन ज्यादा करिए, क्वेश्चन ज्यादा ज्यादा करिए, अपने को अनकंफर्ट जोन में लेके आइए। जितने अच्छे सवाल करोगे कॉन्फिडेंस उतना अच्छा आएगा। अगेन मैं अभी भी वही बोलूंगा जो हमेशा से बोलता आया हूं कि सोल्यूशन से दूर रहिए, क्योंकि सोल्यूशन देख देख के करोगे तो कॉन्फिडेंस बिल्कुल हिल जाएगा। सोल्यूशन से बच के रहे, जितना कम हो सके उतना कम सोल्यूशन देखें, अच्छे सवाल करें। पपलू पपलू क्वेश्चन करके कॉन्फिडेंस आएगा ही नहीं, फायदा नहीं है। हाँ, कभी कभी कोई चैप्टर अगर आपका बहुत एवरेज है, उसमें कुछ आसान क्वेश्चन भी करने पड़ते हैं शुरू में, वो कर लो, लेकिन एक बार वो हो जाए तो फिर अच्छे क्वेश्चन पे जंप करो। Do better better and better question, उसी से आपको पक्का कॉन्फिडेंस होगा, हाँ मैं इसका क्वेश्चन कर लूंगा, राइट। उसके अलावा केमिस्ट्री की अगर बात करें पर्टिकुलरली तो एनसीईआरटी ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक के लिए तो गॉड लाइक है, एक एक लाइन बाय लाइन आपको ढंग से आना चाहिए जितना भी आ सकता है। प्रैक्टिस के लिए मैं बता रहता हूं, एक तो टाइम बाउंड प्रैक्टिस करो, अपनी जो ATP star ऐप है या वेबसाइट है उससे कर सकते हो प्रैक्टिस। रेगुलरली टाइम बाउंड करोगे तो क्या वो आदत रहेगी ना तुम्हारी within the limited time question करने की। अब ये थोड़ी कि लेके बैठे रहे सवाल, तो अपनी ATP star ऐप का यूज कर सकते हो आप, ऑनलाइन स्टूडेंट्स भी कर सकते हैं, ठीक है। रेगुलर करोगे टाइम बाउंड प्रैक्टिस। उसके अलावा सबसे अच्छा सोर्स क्या है, जो अपना मटेरियल मिलता था वो तो है ही, लेकिन उसके अलावा PYQ is the best source, आप भी जानते हैं। जो लास्ट के दो तीन साल में एनटीए ने जो इतने सारे टेस्ट सीरीज टाइप से करा दिए पेपर, तो आप जानते ही हो कितने टेस्ट जब उन्होंने करा दिए तो उसका फायदा उठाओ, क्वेश्चन बैंक बन गए बहुत सारे, तो उससे क्वेश्चन कर सकते हो, ठीक है। उसके क्वेश्चन वैसे हमने ATP star ऐप में टाइम बाउंड प्रैक्टिस में ऑटोमेटिकली डाले हुए हैं, तो अलग से आपको करने की ऐसा इतनी जरूरत नहीं है। उसके बाद आती है मॉक टेस्ट। जो बचा हुआ समय है उसमें एवरी वीक एक मॉक टेस्ट, अगर पूरा सिलेबस बहुत ढंग से हो जाए तो वीक में दो भी दे सकते हो, पर ऐसा करने की जरूरत नहीं कि हर वीक में हर रोज टेस्ट ही दे रहे हो, नहीं, इतना भी कोई मतलब नहीं है। लास्ट में कर सकते हो, लास्ट के एक वीक पहले करीब तो टेस्ट देने की वैसे भी जरूरत नहीं है, एक दो हफ्ते पहले, एक हफ्ते पहले, राइट। लेकिन अभी से आप लगभग चार पांच टेस्ट तो मिनिमम दे, मिनिमम, राइट। अच्छा, एओटीएस आपके लिए अवेलेबल हो गई है, आपको अगर नहीं पता है तो ऑनलाइन स्टूडेंट्स आपके लिए भी हमने अनलॉक करा दी है, तो आप उसका फायदा उठाइए। एओटीएस में बहुत सारे टेस्ट हैं, फुल टेस्ट दीजिए, ठीक है। काफी सोच समझ के बनाए गए हैं वो, काफी रेलेवेंट टेस्ट हैं। हमेशा से ये ATP star Kota का रहा है, मतलब काफी नाम एओटीएस से स्टार्ट हुआ था सब कुछ। We started our first thing was AOTS only. तो वो क्या है, देश की one of the best test series किस मामले में रेलेवेंट है, बिल्कुल पेपर जैसा आता है वैसा सही आता है। बहुत स्टूडेंट्स बोलते हैं, हमने तो कोशिश की पर स्टूडेंट्स बोलते तो पता लग गया कि हाँ यार सही में हमने जो सोचा वैसा ही हुआ। तो उसका फायदा उठाइए आप एओटीएस का। टाइम बाउंड प्रैक्टिस मैंने बता दिया, अपनी ATP star ऐप से या वेबसाइट से यूज करें, मॉक टेस्ट दीजिए और सिलेबस कंप्लीशन के ज्यादा पीछे मत पड़िए, उसे स्ट्रेस मत लीजिए, जितना हो गया उतना कर लो, ठीक है। फिर पहले अटेम्प्ट के बाद जो समय मिलेगा उसमें थोड़ा कर लेना, वैसे ज्यादा समय है नहीं, उसमें भी दस पंद्रह दिन ही मिलेंगे सिलेबस कंप्लीशन के, बाकी तो फिर रिवीजन ही चलेगा मेनली, राइट। पर अभी जितना है उतना ढंग से करो, that is the most important thing. अगली बात है positive mindset and your health.
ये मैं पहले भी बता चुका हूं, हजार बार बता चुका हूं कि भाई हेल्थ अगर आपका सही नहीं है, अगर आप रात रात भर जागे जा रहे हो, आप सुबह लेट उठ रहे हो बहुत ज्यादा, तो आपका बायोलॉजिकल क्लॉक गड़बड़ हो जाएगा। स्लॉट कौन सा है? नौ से बारह, तीन से छह। इस समय तो बिल्कुल आपको मैक्सिमम एक्टिविटी में रहना है, मैक्सिमम जोश में रहना है, हैबिट ऐसी बनानी है, राइट। जैसे मान लो क्लास के बाद आपका सोने का आदत थी मान लो किसी की, तो मान लो आप तीन चार बजे तक सो रहे हो, पांच बजे तक सो रहे हो मान लो, अब मान लो तीन से छह आपका स्लॉट आ गया, लग गई आपकी तो वाट, क्योंकि आपकी बॉडी की तो आदत है उस समय ऐसे रहने की, ठुल्लू रहने की, समझ रहे हो? तो वो वाली बात है, ठीक है। तो इसीलिए अपना जो बायोलॉजिकल क्लॉक है उसको सेट रखिए। इस समय आपको मैक्सिमम एक्टिविटी रखनी है, बॉडी का ध्यान रखना है। बॉडी का ध्यान रखोगे, थोड़ी सी एक्सरसाइज मैं रिकमेंड करूंगा कि भाई थोड़ी ब्रीदिंग एक्सरसाइज आधा पौना घंटा एवरीडे दो, उससे टाइम वेस्ट नहीं होगा, दिन भर के लिए ऑक्सीजन आपको मिल जाएगी, एनर्जी भी अच्छी रहेगी। तो थोड़ा मैं रिकमेंड करूंगा कि हल्की फुल्की अगर जॉगिंग करो, that's the best way, breathing भी हो जाएगी, बढ़िया मस्त अच्छा फील करोगे यार, because it is the time when you have to feel good, you have to do those activities which make you feel good, right? ठीक है, ऑब्वियसली इनकंसिस्टेंट विद द पढ़ाई, ये नहीं कि कुछ भी कि सर मेरे को तो मूवी देखने में बड़ा मजा आता है, निपटा दिया रात को बहुत सारी सीरीज वीरीज ये सब, तो वो सब नहीं करना है। फील गुड का मतलब है कि भाई आपका एक्चुअल पॉजिटिव इमोशंस जो आपको गोल से नहीं भटका रही है वो चीजें आप करिए। अगेन इसमें जहां से आपको इंफॉर्मेशन मिलती है, माइंडसेट में क्या होता है कि माइंडसेट खुद का नहीं होता, माइंड तो एक प्रोसेसर की तरह है, जो इंफॉर्मेशन आएगी उसको प्रोसेस करेगा। अगर इंफॉर्मेशन ही कचरा आ रही है तो सब गड़बड़ हो जाएगा। जैसे मैंने अभी आपको जो चीजें बताई उससे आपका दिमाग सही अलाइनमेंट में जा रहा होगा, लेकिन आपको चार जगह की इंफॉर्मेशन आएंगी, कुछ भी प्लस माइनस, तो आपका दिमाग खराब हो जाएगा। तो इसलिए सब जगह से इंफॉर्मेशन ना ले, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। हमें लगता है कि ये नुकसान क्या है, सुनने में क्या नुकसान है, नुकसान है, सब लोगों के थॉट्स अलग अलग हैं, दिमाग में कचरा बन जाएगा। इट्स लाइक स्ट्रेटेजी आपको पंद्रह टीचर ने बता दी, अब पंद्रह टीचर अलग अलग बताएंगे तो भाई दिमाग तो फ्राई हो जाएगा ना। सिमिलरली जैसे फॉर एग्जांपल फिजिक्स में मान लो आपको पंद्रह टीचर पढ़ा रहे हैं, अब पंद्रह टीचर पढ़ाएंगे तो सबकी अप्रोच अलग अलग है, तो दिमाग में फिजिक्स की खिचड़ी पक जाएगी। It's like that only for strategy as well. तो इसीलिए पॉजिटिव माइंडसेट अपना मेंटेन रखिए, हेल्थ का पूरा ध्यान रखिए, खुश रहिए, बिकॉज अगर आप खुश रहेंगे, आपका मन लगेगा तो दिन भर आप अच्छे से काम कर पाओगे, अच्छे से काम कर पाओगे, प्रैक्टिस अच्छे से करोगे तो कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा, मॉक टेस्ट में स्कोर भी डिसेंट आएगा। लेकिन ध्यान रखिए, बी सेलेक्टिव, सारा कुछ समेटने के चक्कर में रेत की तरह सब फिसलता जाएगा, तो सारा कुछ समेटने के चक्कर में मत रहिएगा। ओके गाइस, बाकी बीच में आप आ भी सकते हो मिलने के लिए, ठीक है, हम लोग अवेलेबल है। तो पूरी टीम ATP STAR Kota की तरफ से आप सभी को बेस्ट विशेस, अभी से ही बेस्ट विशेस हैं, ठीक है ना, और बाकी तो हम मिलते रहेंगे। ओके, ठीक है, चलो ओके।